हेलो गाइज बेलकम टू फोकस्पीतस और मैं हूँ पंकच सियाटेस इंटन्स 2020 के लिए 1500 से भी ज्यादा है जाइब और एके वीडियो प्राइट करा है है जैसे आज आपके एस बीडियों के बाद साम को एक और अजियो अगद्हेसी कमें पोलिदियो करें रखिज्द करें तक हम आपके लिए extra classes और लगवा सकते हैं और वीडियो बना सकते हैं ठीक है और हमारे group में join हिने के लिए description में जाईएगा वहां पर आपको whatsapp link दे रखा होगा उस पर क्लिक करके आप हमारे whatsapp group में join हो जाईए तो पहले समझ लेते हैं जो हमारे CIT sentence examination होगा 2020 का उसमें सभी टाइब के question आने वाले हैं चाहिए आपके operating system क्यों fundamental computer हो basic computer हो internet and computer हो networking हो database हो और other types के question हो जैसे MS office MS access and etc ठीक है बहुत सारे types के question होंगे जिसमें से लगबग हम सारे types के question आपको करा चुके हैं लगबग में ठीक है जो most important question है वो कराया जा चुके हैं और फिर जो सारे important question है वो अब उनकी series जो है continue है और आज की series यानि आज को जो वीडियो है वो आपका आया है internet computer networking से तो जो internet से जितने भी important question होगे और ऐसे question होगे जो आपने सायद ही देखिया हो या मैं कहा सकता हूँ जो आपके इस mostly exam में आये हुए question है वही आपके सबसे important question यहां पर हम लेकिए हुए है ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं और सुरू करने से पहले मैं रोट करूंगा सभी से कि जिस ने भी अभी हमारे WhatsApp group को join नहीं किया है तो join कर ले और साथ हमारे इस चैनल को भी subscribe करके इस वीडियो को लाइक कर दे ठीक है तो चलते हैं और सुरू करते हैं पर वीडियो दिए पहला question है था standard protocol of internet and standard protocol of internet क्या है पहले जो use के जाता था वो आपका use के जाता था OSI models के protocols को लेकिन जो अब standard protocols use के जाते हैं आपका सीधा question यही आ सकता है और यही आया भी हो है कि standard protocol internet का क्या है तो यहाद रखना TCP जो IP internet protocol है ठीक है वो आपका internet का protocol है याद रखना यह एक लेयर भी होती है एक तरीके से model भी है TCP IP model और यह internet का एक protocol भी है तो यह दोनों की तरह काम करता है लेकिन internet में अगर यूज किया जाए तो इसको प्रोटोकॉल की तरह यूज किया जाता है और mostly जो आपका important question है यहीं से उठते हैं ठीक है फिर दूसरे question पर चलता है तो दूसरा question हम से पूछा जा रहा है कि the software application used to display web pages is card मतलब कौन से software जो है बैप पेजस को सो करने के लिए आपको यूज किया जाता है तो सभी को बता होगा जो browser होता है यूज किया जाता है बैब बैप पेजस को सो करने के लिए third question भी चाओ फॉलाइंगे ज़रेक्ट क्रीट एन HTML डॉक्मेंट को create करने के लिए क्या चाहिए होगा आपके लिए दो create करने के लिए not run करने के लिए यहां पर run करने के लिए या शो करने के लिए आपको नहीं बोला जा रहा है तो browser का यूज आप रन करने के लिए करते हैं वैसे लेकिन यहां पर create option जो है यान कि create करने के करने के लिए हम किसका यूज करेंगे टेक्स एडिटर का यूज करेंगे चाहिए वर्ट पीट का यूज कर सकते हैं चाहिए आप टेक्ट एडिकर एडिटर का यूज कर सकते हैं चाहिए नॉट पैट का यूज कर सकते हैं और फिर इसके लिए अलग-अलग सॉफ्टरे भी आ एड्रस होता है is a unique name that identify the specific data on a web page जैसे जो भी हमारे website होती है उनका जो unique name क्या होता है वो से हम कहते है URL मैंने last videos में बताया था आपको कि उसे हम कहते है URL और जो आपका hyperlink होता है that is a short link to create to jump on the web pages ठीक है यह बहुत होते हैं जो जिसके बदालत आप जा सकते हैं उन web pages पर easily access कर सकते हैं तो जो web address होता है website address होता है इससे हम कहां पर जा सकते हैं क्या identify कर सकते हैं simple सी बात है हम इससे जो हमारे website होती है web pages के उसको access कर सकते हैं option number c इसका भी सही हो जाएगा वारा ठीक है next आते हैं फिफ नमर कोशन तरी फिफ नमर बोल रहा है which of the following is used by the browser to connect the location of the internet resource मसे इस मैसे कौन से use के जाएगा browser के दोरा ठीक है बाइद ब्राउजर ब्राउजर यूस करेगा to connect the location of the internet resource internet कहां से आ रहा है इसको connect करेगा तो ब्राउजर में हम internet connect करने के लिए या internet से resource लेने के लिए उसमें डालते है URL क्योंकि internet या website को जो resource होता है एक तरीका या जर्या माध्यम्ब होता है आपका URL इसका option number d हमारा से जागा यह रख six number question which among the following is a search engine इसमें search engine क्या हों सार्च इंजन सभी को पता होगा internet explorer रहा है Firefox Google है ओपेरा है यह क्या है तो यादर की internet explorer Firefox और यह ब्राउजर से बग जब गोगल क्या है आपका search engine अठीक है अभी यह तो सीद सिंपल्स है इजीजी कोशन आ रहा है जो आपके मुसली आए हुआ है फिर आगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे 100 कोशन यह पर कबर करने वाले हम 100 कोशन और 100 कोशन में आपको ऐसे कोशन मिलेंगे जो आपने साया दी देखिये हो यह साया दी आपको कोशन कि आज सबता हूं और पता होंगे तो कमेंड में कीचिए उनके answer ठीक है next आते है next seven number question अगर आपने कोई चीज सर्च की और सर्च करने के बाद सर्च इंजन जैसे गूगल आपको उस ट्राइब की चीजे दिखाता है जैसे यहू पर आप सर्च करते हैं जैसे आपने सर्च किया सहार सर्च करते हैं जिखान।ह सर्च करने की प्रिटर्न करें सहते हैं क्या कहलतीच हैuciones चाह B सहरे सर्च करते हैं और हमाएं ऑपने से यह कहbaren है इसमें या करने आता है हिए पॉइंट जिरो फाइब सेकेंड इसका मतलब होता है इसने एकदम से हीट किया और जो भी इसके मैक्जिमम सर्चेस थे सबसे ज्यादा जो सर्च करके हीट करने वाले जो जैसे हीट करने का मतलब जैसे यह website खुल गई बहुत सारे लिंक आ गया तो उस पर सबसे ज़्यादा जिस पर हीट किया गया होगा बहुत सबसे ज़्यादा आपको दिखाया जाएंगे ठीक है यह होता है हीट टर्म याद रखने आपको नेकस्ट आते हैं इत अबकोश्ट अबक सबसे किसका किलेक्शन होता है यह आद रखना वा पेजस का किलेक्शन होता है वाप साइट टैलन एट इस ए-दैस बिस कंपिर प्रोटकॉल तो टैलनेट के होताए अ बिसके मदद से हम क्या करते हैं अपने टेक्स को ये सांड को दूसरे में तो यहां पर टैलनेट के यूज के जा रहा है based on a text किस पर बेस्ट होता है यह text पर बीज होता है next आते हैं अब question number 10 पर through an administration or another user यानि कि कोई चाहे administration हो एक user who can access some else computer remotely जैसे यहां पर हम बैठे हुए है और हम Google का server use करना चाहते हैं या फिर दूसरे computer office का computer use करना चाहते हैं तो हम किसके through करेंगे यहां रखना यह सब use होता है टैलनेट के तरू टैलनेट is a program that allow use to हम यहां पर बैठे हुए और हमें दूर allow करता है यह रिमोटली access allow करता है जैसे आप फोन के जरीए क्या अपनी कार allow कर सकते हैं ठीक है फोन के जरीए आप तो बहुत सारे electronic 10 10 10 आपके 100 question यह यह 10 times 10 question आएंगे तो 100 question cover जाएंगे next question देख रहे है what is the URL URL क्या होता है तो URL सभी को पता है address होता है of web page not a website website web page का तो URL क्या होता है it कहां पर जाएंगे हम सीधे जाएंगे c number question is the address of a document or page on the web मतलब कोई document है या page है उसका URL उता है not website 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 को URL होता है वो cable.com तक होता है यहां दखना एक उसका domain होता है private domain होता है उसका URL होता है वो होता है लेकिन अगर web page की बात की जाए तो उसमें आपने देखा होगा web page में लिखा होता है www.nemi online and vision.in/.home.asbx जो ASP pages होते हैं वो आपका सोग करता है पूरा URL समझ गया है आप को भी and which is the following cannot be a part of email address इन में से email address का part क्या नहीं होता है तो यहां तक ना इस पेस होता है email address का part नहीं होता है नेक्स है a cookie a cookies क्या होती है तो क्यों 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 होती है store information बिलकुल यानि store information about the users web connectivity मतलब जब इंट यूजर होता है बैप से connect होता है यानि internet से connect होता है तो उसकी कुछ information क्या कर लिजाती है store कर लिजाती है इना memory वो अच्छे यह पूछा जाता है कभी कभी को की जो होती है कहां यूज होती है user की memory में यूज होती है यह server की memory में सेब होती है और कुकीज मेमोरी जो होती है वो वाइदा ब्रावजर वाइदा mostly ब्रावजर के दोरा सेब की जाती है ठीक है हो सकता है कोशन आपको देखे जब पैंचाने लगे कि इनमें दो तीन कोशन आपके ऐसे आएंगे जो रिवीजन बाली कोशन होंगे जो इंपोर्ट दर डिफ्रेंस ब्ट्वीन एंड कम्पीटर इस इनक म्लशन को बीच में डिफ्रेंज करने वाली डिवाइस क्या होगी देखर लैन शे चाहिए और फोन्रोंबी कनेक्ट हो सकता सब्सक्राइब्ल है कैसे इए पूपरेट कर सकते हैं और च्रूेटर, से भी बट जो मॉर्डम होता है एट डज एलाउस फॉर अनली कंप्यूटर टु एक्सेस इंटरनेट समझ गया अब दो के लैंग कैसे वर्क करती है कम फोन में लैंग जैसे आपने देखा होगा हम अपने डेटा के वल से क्या करते हैं अपने फोन को अपने लैप्टॉप में लगा कर डेटा से कर लेते हैं इसका मतलब है हमारा लैंड कनेक्ट हो गया है ठीक है इसका मतलब लैंड कनेक्ट हो गया और अपना डेटा से कर रहा है यह लेकिन मॉडम क्या होता है इस्पेशल यूज किया जाता है कंपेटर्स में, that is difference, six number question है, that is a collection of a web page and is a very first page that we see on the opening of website, देखे, is a collection of web page, तो समझ जाईए, collection of web page, क्या होता है, websites होती है, है ना, तो websites पहले कहाँ पहला है, पहला ही, दो में हम मिल ला है, दो में, ठीक है, फिर क्या रखा, dash is a very first page, पहला page होता है, हर किसी website का, तो वो होता है, home page, तो एक option हमारा से हो जाएगा, यानि website and home page are the two pages, website is a collection, और home page is a first page, ऐसे बोल सकते हैं, नेक्स्ट है हमारा, URL stand form, URL के perform, आपसे पुछ जा रही है, तो यहाद रखना, URL के perform होती है, uniform resource locator, क्यों जाएगी, uniform resource locator option number D, हमारा से हो जाएगा, option यहाँ पे भी है, इसके answers यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, which of the following is a domain is used by profit business, business देखिये, which of the following domain is used by profit business, देखिये, जो business के दोरा यह यूज के जाते हैं, जो businesses देखे सारे option दिखा देता हूं, business में जो यूज के जाने वाले profit business में इसके जाने डामेन होते हैं, वो काउन से होते है, .com, काउन से होते है, .com, form devu जो यूज कि जाता है Edu education से और जो एज, educational organization होती है उसके लिए और .net यूज कि जो यूज की जाती है यह पर Pacific Locations के लिए या जैसे आप researchers के लिए फिर उसके .org जो होती है यह simple organizations होते हैं चोटे-चोटी organizations रचोटी जैसे बड़ी-बड़ी organization सबज क्या है तो जो बॉइसे च्छकों है यह एक ऐसा भाउसर एक लूब्राउजर जो तइब टाइब की अयह मध्मीश ऑर ऐसे के कि रहां तक्स को सपोर्ट कर रहा हूं। क्कि के उसमें हम टाइब भी कर सकते हैं और लिक भी सकते हैं और फोटो भी सेब कर सकते हैं ठीक है नेक्स पर आता हम next an application that locate information about webpage and then store this information in research data ways that you can access from your browser is called दीखे कहार है एक application का नाम बताना है जो आपकी information को locate करती है बैब pages पर ढूरती है आपके लिए आपके information को save करती है store करती है अपने database में और जब आपको चाहिए होता है आपके ब्रावजर होता है उससे आपको दे देती है तो यह किसका काम होता है search engine का काम होता है ठीक है और यहां पर application बो लगए application means होता है आपका application software तो software आपका कौन सा है search engine नेक्स आते हैं नेक्स पहुते हैं सेकेंड है अमारा a software program that lets you to use the internet is card इक ऐसे software जो आप internet के लिए यूज कर सकते हैं वो कौन सा होगा web browser software बोल रहा है not a software है तो आपका कौन सा होगा web browser ठीक है which of the following domain is used by the government government के दोरह कौन से यूज कियाता है .g भी सभी को पता होगा तो domain बगार आप याद रखेगा और domain आपसे पूछे जा सकते हैं फिर वह यह non-profit जो organizations होती है non-profit यह charitable organizations वह क्या लगाती है .or sorry .org ठीक है option number B हैंवारा C हो जाएगा next question है .5th number and http request has-part अब देखिए अब कुछन सुरू हो जाएंगे अपने अच्छे-च्छे question and http request has-part यह http कितनी टाइप्स की request भीस्ती है एक परस्टन को तो जो http होती है यह three type की request होती है एक web browser या एक web server को भीस्ती है फिर है a secret code that give you access to some program a secret code जो आपको कोई program में access करता है या access denied करता है वो क्या कह राता है password clue होता है नहीं है यह तो सभी को पता होगा next आते है seven number that is a part of the worldwide web that is not indexed by the traditional search engine यानि इसमें से कौन से worldwide web is not extended ठीक है and indexes by traditional search engine के दौरा नहीं है इसमें से तो याद रखना हो कौन से नहीं है deep web जो deep web होता है वो mostly search engine के दौरा नहीं के जाता है ऐसे search engine ऐसे बनाया जाते हैं लेकिन जैसे इसके search engine का एक्जांपल दो दो मैं जैसे onion search engine वो deep web को search करता है deep web यानि की गहरे web अब deep web के एक website का नाम अता रहा हूं अगर आपे सुना होगा dark web dark web जो एक website है यह hackers की website है इसको access करने के लिए आपको deep web या बहुत सकते हैं आपको ऐसे browser का यूज करना पड़ेगा जो बहुत जादा अंदर आपको search करने को एलाओ करते हैं जैसे onion browser तो एन बिस ब्रावजर होता है mostly used by hackers एक computer that provide a web document to users to new as computer ऐसे जैसे आपने जब बनाते हैं तो user में कुछ allow करते हैं यैसे आप हाँ आरा बना एठारा वहाँ रहाए हो साधी साथ क्या बना रहा हो कुछ ऐसे persons को भी можешь कर रहरह हो कि हां आप भी उसको access कर सकते हम प्र सकते हैं में यूजッ activities करूं तो दो चीजे होती है उसमें हैं किबल कुछी एकसिस को सकते हैं जैसे रीड करने के लिए नोट राइट है वल उसमें डिटा को और टेनिक सकते बाट यहां पर डाकुमेंच्ज इंटरेंट के डाकुमेंट होता है यूजर को ऐलाव करते हैं किसके जाते हैं ऐसे त Dreams 받고 के तो ह्तिकान बप्राइब was to do and don't on online communication इसकार जब हम do and don't communication कर रहते मतलब ने किस्ट ़िख टे तो हमारे पास कूछ rule and regulation होते हैं उ ninja noklein Toku internet की use घालते यह तो याद रहा रहा है तो यह जुना बोलते हैं जिलाने की मनाद को बोलते हैं बोलता है अपनी तो याद रखना विच्फ वी सब्सक्राइब तो यहां के सब्सक्राइब नहीं होते हैं मतलब प्रोटॉकॉल की कौन सी प्रोटीकॉल कहां पर एक्सिस करेगा डब्ल डब्ली डब्ली डब्लु होता है मतलब वर्ड वाइड वैप कहां से सच करेगा और यूनिक रेजिस्टर डौमें नहीं होता है जैसे .com.org .in यह साथ चीजे होती है इसका मतलब य यह ने की जो डेटा आप ट्रांफर करने की जो continuous flow होता है उससे क्या करते है डेटा ट्रांसफर करने के लिए continuous flow जो होता है वो कहा रहा था streaming streaming जैसे आप करते हो आप यह स्ट्रीमिंग करते हो वीडियो गेंग करते है इसका मतलब है आप वहां पिया ओनलाइन हो और continuous data को share कर रहे हो जो भी आप कर रहे हो वो होती है streaming ठीक है अगर आपने दीखा होगा online पढ़ते हुए या live पढ़ते हुए तो live जो होता है live important लाइब बेस एक्जांपल है नेक्स्ट विच फॉलाइंग इनेवर्स यूजर तो इस्पीक तो अधर यूजर ओवर दा इंटरनेट इंटरनेट के थ्रू अगर आप बाते करना चाहते हैं तो कौन सा प्रोटोकॉल जो होता है आपको स्पीक करने के लिए अलाओ करता है तो बी ओ आई-प वाइस ओवर इ इसनल एक सॉफ्टर लगाया था वो था उसका नाम विंग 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 तो उस सॉफ्टरे के जरीए क्या था अगर आपके पास इंटरनेट है और आप बी इसनल के सीम यूज कर रहा है तैट मींस यू केन कॉल बिना पैसे आप अपने कॉल कर सकते हैं वो भी जो आपकी जैसे वाट्सअब में कॉल होती है बैसे ही आपके अनलिमिटेट कॉल कर सकते थे वाइदा इंटरनेट है फिर वाट इस दा फुल फॉर्म आफ वी मैक्स यानि डबलू आए मैक्स की फॉल फॉर्म क्या बताएंगे तो वी की है वर्ड वाइड ठीक है वर्ड वाइड स्क्रॉल करते हैं तब भी बढ़ने लगते हैं तो आप स्टॉप होके पढ़ें आराम से वाइड जा कॉमनली यूज़ वैब ब्राउजर फॉर इस्माल मॉबाइल डिवासे सचे सेल फोन मतलब ऐसे कॉन से बैब ब्राउजर होते हैं जो मोसली छोटे फोन में यूज के ज आराम नेक्स कोशिन है एंट बराऊजर आट डिस्पले आएं अंट बिस्पारिक व्रच बचेव रह एस अगर तेक्स टाइब गरीम झाल रहा है तो सुकर रहा है तो उसको क्या भूलिंग यम टेक्स ब्राईट ब्राऊजर और ना ने च्पिया थिया थे नेक्स रहा रहा है the process of transferring document graphic and other object from your computer to a server on the internet is called simple सी बात है अगर अपना data अपना data आप internet को दे रहे हैं that means upload कर रहें data को ठीक है uploading option हो जाएगा फिर इसका देस is a transmission of file from server और remote computer to users computer ठीक है अगर आप transmission कर रहे हैं server से या remote computer से अपने users के computer के अगर दो इसका में इसका हो जाएगा यह हो जा रहा है downloading simple सी वाता है 8 number the home page of website is जो home page होता है वो क्या होता है first page होता है यह तो सबसे पहले में बताई चुका है जो first page होता है उसे home page कहते है यह home page कोई first page कहते है जो भी आपको कहना है वो कह लिए ठीक है next is which of the first sorry which of the following term is not related to internet इसमान से कौन सा term internet से related नहीं है link internet to browser internet search engine internet cpu dot is not internet option a bd option number d वारा से जाएगा vap stand for अभी vap फ़र अपड़ा था हमने vap is a small browser that in a small cell phones the vap stand for wireless application protocol क्या है wireless application protocols next आते हैं फिर से लगवा हम 40 questions देख चुके हैं जल्दी जल्दी से सारे questions देख लेते हैं which of the following is a not is a domain suffix and domain suffix any domain के बाद क्या नहीं आता है dot edu आता है dot o r z आता है dot com आता है dot int आता है नहीं आता है dot in आता है dot int नहीं आता है यानि option number d हमारा सही हो जाएगा next which of which is a text field near on the top of a web browser window that displayed or the url of the current web page जिसमें आपका url so हो रहा होता है उसे हम क्या कहेंगे उसे कहेंगे हम address रहा याद रखिएगा ठीक है option number c हमारा c हो जागा उसे हम क्या कहेंगे address रहा question number third is a form of software that automatically display ads such as banners or pop-up when user is online मतुब कुछ ऐसी software होते हैं ठीक है जिसमें आप जैसे बहुत सारे software आप आप लूट करते हैं application software या Google Play Store से सर्ष करते हैं तो उसमें banner so करते हैं एड हो बहुत आते रहते रहते है एड्स आते रहते हैं advertisement तो वह advertisement होती है वो किसके तरह आती है तो जो एड्वेर के तरह आती है option number a सही हो जाएगा एड्वेर ठीक है जैसे आप internet से connect करेंगे एड्वेर के तरह आपके ads आने सुरू हो जाते है question number next है which of the following is small application that is designed to run with another application मतलब कुछ ऐसे application जो another application के साथ run किया जाते हैं वो कहलाते हैं आपके applet और जिसने भी Java पढ़ी होगी वो बहुत अच्छी से जानता होगे applet क्या होते हैं यानि कुछ ऐसे applet ऐसे program होते हैं बहुत with the hard security बहुत अच्छी security के साथ होते हैं जैसे अगर कोई अपने webpage को लाओगा तो उसमें आपने दीखा होगे animation चलते रहते हैं कुछ animation होते हैं कुछ text ऐसे important होते हैं या कुछ ऐसे videos होते हैं या कुछ ऐसे colorful text में आपको design type के दे रखे होते हैं तो वो चीज़े होते हैं वो applet के अंदर बनाई जाती है यानि जो web page है वो Java का page है ठीक है याद रखिए फिर next पे आता है dash is an incoming ink from the external website to a specific page देखिए एक इस external incoming link जो होता है उसे क्या कहेंगे backlink incoming link की बात की जा रही है पर तो incoming link को क्या कहेंगे back link six number है in email in email bcc stand for bcc perform क्यों होते है blind carbon copy ठीक है seven number is a group of computer that are controlled from a single source and run related for software program and script मतलब आप क्या कर सकते हो एक ऐसा computer जो बहुत सहरे computers को क्या कर रहा है control कर रहा है सारी resources को ठीक है और software को चला रहा है और manipulate कर रहा है तुसे कहते हैं botnet क्या कहेंगे उसको botnet नेक्स राते हैं what is the full form of dhcpp dhcp x of protocol होता है तो इसकी full form हो जाएगी dynamic host configuration protocol कहां पर आजाएगा option number c हमारा c हो जाएगा dynamic host connection configuration protocol यह नहीं है आपका जाएगा option number a आजाएगा हाँ dynamic host configuration protocol नेक्स कोशन एडाइस इस ग्रूप आफ सावर डिस्टिबीटेट इन डिफ्रेंट लोकेशन डिफ्रेंट लोकेशन में सर्वर जो डिस्टिबीटेट किया जाते हैं उसके ग्रूप को हम क्या कहते हैं cdn क्या कहते हैं option number a cdn cdn strand for obsidian की फिर्फॉर्म भी यादर किया तो cdn की फिर्फॉर्म होती है content delivery network content delivery network यानि कि हमारा option वह सी सही हो जाएगा content delivery network cdn की फिर्फॉर्म यादर कियेगा next is a malicious act in which a large number of email messages are sent to a single email address in a short period period of time देखिए बहुत सारे email अगर एक साथ बेज़ जाते हैं तो जो email एक साथ बेज़ जाने की process होती है mostly hackers के थ्रू की जाती है उसमें अगर fishing जो attack होता है वो इसी के थ्रू होता है और fishing attack होता है email bombing के थ्रू ठीक है option number c हमारा से हो जाएगा email bombing करते हैं और इसमें आपके बहुत धर धेर सारे email अलग अलग लोगों को बेज़ आते हैं जिसमें एक email पाकर सारे लोग उस पर क्लिक करने वाले होते हैं या कर भी देते हैं बहुत सारे लोग इसकी चपेट में आ जाते हैं है अच्चा है एडिया के फिल फॉर्म बतानी है बहुत अच्छा है तो एडिया के फिल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक डिटा इंच्ट इंच इंटर्चेंग होगा या देतना आपके data को create कर लेती है तो उससे कहते हैं digital footprint कहते हैं आपके जो footprint होते हैं जैसे अगर हम बोले आपने Google पर कुछ सर्च किया YouTube पर सर्च किया तो उसी टाइप की चीज़े बार बार आपकी आती रहती है तो यह क्या हो जाते है दिजिटल footprint क्रिएट हो जाते हैं और उसी टाइप के data आपको बार बार दिखाते रहते हैं पर या नीचे आपको Google के साइड में आपको छोट चोट चोटे बार के content नजरा आते हैं यह जाते हैं तो जो उसको कहते किया है बाकी तो हम अपनी जी खीट चीट फेट हों भी काहाई लेकिन यह ब्रॉजर में जो यह आइकन क्राइफ कौन ओसे घृव को फीजा आ पहलते हैं चीड हैं और एकट इनक्ष्वी आइकन बहुल सकते हैं और आइकन अपन उम्ट ऌतर और नहीं जाँआ का सब्रसक्र बहुत सारे एक साथ काम कर रहे हैं अलग-अलग काम को अलग-अलग टास्क को ठीक है बैरियस टास्क को जैसे कोई प्रोग्राम बनना है तो उसके टास्क को अलग-अलग करते हैं बात में उसको एड़ करके मर्ज कर जाता है उस प्रोग्राम को तो जो अलग-अलग काम कर रह एक सिस्टम जो होता है डिजाइन के लिए कि यह बताने के लिए कि कोई अधराइज एक्सेस इसमें घुसना जाता है तो यह दर्वाजे पर अलार्म लगा रखा एक तरीका से पूछ रहा है कि उस अलार्म का नाम बताई है जो पहले ही आपको अलर्ट कर देता है कि आपके कं अपके डेटा को एक्सस करना चाहता है तो क्या होता है हनीपार्ट अप्शन नमर्डी हमारा से हो जाएगा क्या हो जाएगा हनीपार्ट डैस इस अधर आफ पोस्टिंग और सेंडिंग ऑफेंसिव मैसेज ओवर दा इंटरनेट इंटरनेट के थ्रू अगर आप मैसेजस तो होते हैं लेकिन इस पैम मैसेजस नहीं होते हैं मतलब जिसे हम नहीं चाहते हैं कि आएं जैसे हमने धोके से किसी पर टॉस्ट कर दिया और क्लिक कर दिया लेकिन या फिर कुछ ऐसे अन्वांटेट मैसेजस होते हैं जो आते हैं लेकिन हम नहीं चाहते हैं उनको इसे क बढ़ेंगे सारी कोशिए तो दिकें, next what is the full form of ICMP, ICMP की full form आपको बताने है, internet control message protocol, क्या होती है option हमले internet control message protocol which of the following is a non-profit corporation that is responsible for the allocating IP address and managing the domain name system, मतला इसमाएं काउंसी जो non-profit corporation है, जो responsible हुटी है इंटरनेट देने के लिए इंटरनेट जो आपको देती है उस कंपनी का नाम बताने हैं एक तिकने नेम्स होते उनको गते इसी एन घंअ ठीक है नेक्स आगे बढ़ते जाते जड़ी ज़ेजें जाने या एक ब्राउजर के लिए तो सबकिने है या ठीक है Cross Browser website क्या कहेंगे मुसे Cross Browser website उसके बाद देखते हैं what is the full form of CMS CMS की full form आपको बतानी है सो CMS की full form हो जाएगी content management system content management system which is the following refers to application and services offered over the internet यानि कि कौन कौन सी application या services internet के थरू आपको provide की जाती है तो वह हमेंसे याद रखना internet के थरू आपको केबल cloud computing की जो services होती है वो फ्रवाइड की जाती है बाकि ICANN इस एक corporation that provide your internet नेक्स देखते हैं ICANN के full form देख लेते हैं जल्दी से तो ICANN के full form आपर जाएगी internet corporation for assigned name and numbers numbers and name assign करने के लिए जो corporation होती है उसे बोलते है ICANN ऐसे बहुत सारी कंपनिया होती है जो ICANN के अंडर आती है फिर next है which allows which allow multiple computer to connect to internet using the same internet connection and IP address same internet IP address या connections को provide करने के लिए कौन सी corporation होती है या internet कौन सी computers use करते हैं ICS option number C हमारे से हो जाएंगे internet communication system six number the amount of times takes by a data packet to move across the internet connection is term dash जैसे अगर आपने कोई चीज मंगाई है internet से जैसे internet से download करेंगे क्लिक करते हैं तो कुछ process चलती है जो process कर्यों टाइम होता है उस process के time को क्या करते है हम लेटेंशी कहते हैं उसको लेटेंशी ठीक है उसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे dash sometimes called a mac microsite मतलब किसको हम microsite कहते हैं is a small website dedicated to a specific topic किसको कहते हैं mini site को mic joh microsites बोलते हैं नेक्स आते हैं हम जल्दी से 8 which is a special HTML tag that is used to store information about a web page what is not displayed on in a web browser मतलब कुछ ऐसे special tags होते हैं जिनका use हम करते हैं special information को डोलने information को store करने के लिए ठीक है और बट यह जो web browser होते हैं उस पर आपके सूर नहीं करते हैं तो जो meta tags होते हैं उनका यूज किया जाता है आपके web pages में या web browsers में next है आपका that is a program that allow you to search for files available on one or more FTP servers नहीं कौन से program जो आपके allow करते हैं search for files available on more one or more FTP servers एक FTP servers पर अलग FTP servers में आपके available होते हैं उनको access करने के लिए कौन सा program allow करता है आपका तो जो archie programs होता है वो allow करता है option number a हमारा से जाएगा जैसे अगर आप कोई software download कर रहे हैं तो वह एक website के लावा बहुत सारी website पे available होते हैं ठीक है तो उसको कहते हैं archie program dash sorry dash नहीं है which of the following term is similar to phishing but refers to आपका fraud fraud land message send over SMS rather than email मतलब phishing में भी क्या होते email भेजते हैं लेकिन आप email भेज कर हम direct SMS भेज रहा है किसी को उसकी data को access करने के लिए उसको hack करने के लिए तो जो direct SMS होते हैं उसको कहते हैं as missing as missing as missing ठीक है next आते हैं a way of storing your favorite sites on the internet is known as मतलब एक तरीका होता है जिससे आप अपने favorite sites को direct access कर सकते हैं तो direct access करने के लिए आप क्या करते हैं bookmark लगा दो और जैसे ही आप उसको access करने जाता हो bookmark पर click करो आप सीधे आप में website पर access कर सकते हैं न बी-सी आइ स्टेंट फॉर्म बतानी है तो यहाद रखना बी-सी आप स्वर्म हो जाएगी वर्च्वल के चैनल आइडेंटिफायर वर्च्वल चैनल आइडेंटिफायर डैस इस अ बे आफ इंटर लिंकिंग रिलेटेड बैप साइट शो दैर यह प्owe when考 विजेट मैने सिमिलर वैप साइट मतब एक तरीका होता है जिससेalayटिथा को इंटर लिंग कर दे जाता है और जिससे सारी विपसाइट問 यूजिसर होता है लिंक करके उसकी बैप साइटिफायर को Lazcat कर सकता है यह यह दो होगा अगर आप फॉर्म भरते हैं तो फॉर्म भरते समय इंटरनेट क्या होता है आप पेमेंट करते हैं तो पेमेंट के दौरा दोसी वैपसाइट भी एक्सेस कर दी जाती है जिससे आप अपना पेमेंट उस वैपसाइट पर करके कर दें जाके हैं तो यह सब किसके दौरा ह तो यह कौन सा तरीका होता है वैब रिंग का तरीका होता है जिससे आपको जोड़ जाते हैं और जैसे फिर पेर्मेंट कम्प्लीट होता है आपस अपने मैफ साइट पर जाता है तो वापस एक छला बन जाता है कि आप घूम कर कहीं भी आओ अब आओ कि आप में में मैं फैसा ग्रूप फिफ नंबर कुशन है फिफ नंबर कुशन हमसे पूछा जा रहा है ए इडेंटिफाया देट दा नेम और लोकेशन आफ ए फाइल और रिशोस आफ ए यूनिफॉर्म फार्मेट उसके कहेंगे हम यूरी कहेंगे ठीक है और श्रमर्सी हमारा सी हो जाएगा यूरी नेक्स्ट है देश्ट पार्ट ऑफ टीप आईपी शूट और अफ प्रोटोकॉल यूस्ट फॉर देटर रांस्परिंग कौन सा प्रोटोकॉल यूस्ट के जाया गा यहां पे डेटर रांस्पर के लिए सिंपल सी वात है यूज दीप यूदिफ फॉर्ट यूजर डिटर वेबसाइट देट अनुदर वेबसाइट हैज लिंक टू इट जब दूसरी वेबसाइट इसे लिंक होती है तो वहां पर जो नॉटिफाई किया जाता है वेबसाइट को उसको क्या करते हैं ट्रैक बैक इस जो लिंकिंग वाले हैं वो नहीं आप समल लीजिए अच्छे से सब्सक्राइट करें ट्रैक है कि दैस इस टाइप आफ डैनियल आफ सर्विस डी ओएस डी यूएस की फर्फरम याद रिखने का डैनियल अफ सर्विस अटैक दैट सेंडर असीरीज आफ एस वाई एन मैसेस टुआ कम्पेटर सच आइस बैप साबस जो ऐसाइन मैसेज होते है इनके थरों एक्सेस किया जाता है आपका डिटा या है करने के डिटी pronounced से प्राइसों साथे स्पर्वाइब बड़रोट एंगा प्राइब देटा के शुरू की जाती या और वो किसके तरो दैनियल अलाफ सेर्विस के तरह ठीक है तो यह किसके अंडर में आता है ऐस वाइब फूर्ट के तरह लट के थर्वेZA या अइन एस वाइब फ्रॉड जो थ call that is doesn't acknowledge the packet being sent have been received मतलब यहांसे यह जो packet होता है अगर आपने कोई data भीजा तो इसका acknowledgement नहीं पहुंचता है कि हाँ data पहुंच गया है नहीं पहुंचा जैसे अगर आपने कोई चीज डाउनलोड किया website से तो इससे मतलब नहीं होता है कि आपके पास डाउनलोड हुआ है यह नहीं हुआ है है ना तो यह एक लोग अग्नॉलिजमेंट आप दोवार नहीं भीजते हों कि हमारे पास डेटा पहुंच गया है कुशन नमर टैन है नेक्ट डेट डेटा को लेने के लिए जो एक्सेस करने के लिए तरीका होता है तरीका यानि प्रॉसर्स होती है उसको क्या कहते है स्क्रैपिंग के जरीए क्या कि जाती है और दीक अग्रिंग हम बता रहे हैं इसका मतलब चाहिए वह रार पकेट में यूज कर जाता है या फिर आपका विन पकेट में यूज कर जाता है वड़ी चोटी फाइल में और फिर चोटी फाइल को जब अपने कंपिटर में एक्स्ट्रेक करते हैं तो वह कम से कम दो से चार्ज भी या उससे भी ज्यादा एमबे की आपकी हो जाती है ठीक है तो यह प्रोसेस होती है उसके कहते है इसक्रैपिंग बस इतना आपको समझ लेना है कि नेक्स्ट आते हैं हम तो यहाह बहुति कि सैंश्ट्य को जड़ी साजी कोशन नहीं देख लेते हैं तो नेक्स्ट रगाताइस फॉर्मिंग फेशिंग फिशों अधर malicious act are known as your fishing hootie farming hootie and malicious acts hootie hun ko yaha pe kya kata hai to yaha dhkna in options kya according unko ka kata social engineering ठीक है बैसे तो यह सब cyber attacks hootie है लेकिन इनको basically क्या कभूलते है अपनी language में social engineering dash is a web service that allowed to subscriber to broadcast short message to other subscriber of the services उसको क्या कहेंगे micro blogging क्या कहेंगे option number micro blogging which is an example of micro blogging websites micro blogging websites का सबसे अच्छा example क्या है Twitter जिसमें अगर इसमें क्या कर सकते हैं जैसे यूजर ने कोई tweet किया उस Twitter पे भी कई सारे retweet हो जाते हैं तो retweeting की जो process होती है वो micro blogging के under आती जाए ठीक है फिर उसके बाद है VWPA is a type of security used for a type of connections किस टाइप के connections को लिए यूज करते हैं WPA तो यह बाइफाई टाइप के connections के लिए यूज की जाती है ठीक है फिर इसके बादे नेक्स है which of the following language is not passed via typical web browser मतलब इस मैंसे typical web browser से कौन से यहां पर passed होने का मतलब है उसमें रन नहीं करेगे ठीक है यही पुछा जा रहा है तो जो पर language होती है यह से सभी web browser में HTML चलती है CSS चलती है Java script चलती है जो pearl होती है वो सभी में allow नहीं होती है नेक्स है which of the following indicates a resource secure website मतलब इस मैंसे कौन सा यहां पर सबसे best है जो आपको बताता है कि यह website security है सबसे अच्छी security में है तो कौन बताता है HTTPAS तो देखिए इससे question आये हुए हैं जिसमें पताया गया था कई बार साथ उसमें question पुछा गया था कि जो अगर आप कैसे पता करेंगे कि कोई website secured है नहीं है तो इसके लिए 2-3 symbol होते है यहाद रखना अगर कोई website secured है तो उसके security इसके जो आप URL होता है तो उससे पहले आपका एक ताला बनेगा लॉक बनाओगा और वो लॉक जो होगा पूरी तरह से बंद होगा ब्लैक कलर का ठीक है तो उसका मतलब है कि security बहुत अच्छी है आप इस website को access कर सकते हैं अगर security को जो लॉक है वो खुला हुआ और ग्रीन कलर में नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है वो अन सिक्यूर्ड है और इसमें लिखकर भी आता है नॉन सिक्यूर्ड ठीक है यह दो सिंबल्स होते हैं इन्हें याद रखियेगा और बाकी तो security अगर है तो इसका मतलब है आपकी लिख्योगी इस टीटीपी एस जो आपका यूर्ल होता है उसके सुरुवात ही आपकी होगी एच्टीटीपी एस यानि जो हाइपर टेक्स टाइप प्रोटोकॉल उसके बाद उसका security एस का मतलब है security है ठीक है और नहीं होगा तो फिर आपका security नहीं होगी उसमें अफ्राइप लीटेट नेगए पिर वर्ड किसन टाइप की जो प्रोग्राम होता है डाप्रोग्राम जो इंटर्नेट में आ रहीं चीजों को यह ट्राफिक को को फिल्टर कर देते हैं और यहांनि के कौन अच्छा है कौन बुरा है कौन को आपकी डेटा को अन chilis करना चाता है इसको नहीं करना चाता है यह सब जारी फॉर्मलेटी होती है वो सीक छिर्ष की होती है फायर वाल की यहाद रखना नेक्स है what is another name of our online discussion board नेक्स सारे दिखाते हैं आपको देखो तो online discussion board की जो दूसरा नाम है वो आपका क्या है वैफ फोरम फोरम जो होती है चोटी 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 organizations होती है जो क्या करती है डिसकस करती है कि कोई का कोई चीज कैसे secure है नहीं चल लई है उसको कैसे access कराना है कैसे उसकी चीज़ों को देना है से भी जगाए ठीक है तो यह सब काम होता है वैफ फोरम का नेक्स्ट है what is the process of design and uploading a website का वैप साइट को upload करना design कर यह सब किसका काम होता है मेली जब websites को upload करते हैं तो that means उसको publish कर रहे हैं नेक्स्ट आते हैं 30 question बच्चे हुए है yeah that is an electronic fraud collecting इन विच इंडीविजलव और टिक इंटो ग्रैटिक कर एंटी करेट्री के एंटिकल पार्सनल इंटीजन और पर और स्हेंट में सारी जो चीजे की होते हैं अकर स्थों दॉरा पूछी जाते हैन तो आपका काहल रहता है वीशंग आता है। तो यह समझ लिखista, और अगर emails से आपकी चीज़े hack की जा रही है और phishing में आते हैं और email के नहीं जैसे कोई कोई साफ्ट्रे करें, direct SMS क के जाता है तो आप सो मैं आता है, आपका आता हैnoc uhh और फिर आगर आपका phone के जरुए आपका data आक्सस किए जा रहा है, that means wishing ठीक है वही next पूछा भी जा रहा है wishing is known as wishing को क्या कहते हैं तो wishing को कहते हैं voice over net internet यानि वियो आई पी भी कहते हैं यह ऐसे persons होते हैं जो खुद अपने contact से call नहीं करते हैं यह internet यानि ऐसी IP addresses call करते हैं जिसमें इंसान को पता ही नहीं चल पाया है थिर्ट करते हैं कि यह किस का नंबर है dawn जबकि वह किसी का नंबर नहीं होता है वैंक i1 प एड़रेस हूता है और आएपी एड़रेस को पहकर बहुत मुझकी होता है कि आई पेर स्काहिए ठीक है तो आइप अदरों करते हैं और voice दोनों जो काम होते हैं वह विशिंग के अंडर आते हैं तब इसको बोल जाता है विशिंग नेक्स दिखिए डाज इस अनुदर इसके वेर फ्रॉड जो फ्रॉडर सोते हैं इंस्टॉल मैलिस्यस कोड ऑन दा पासनल कंपेटर और दे सर्वर क्या करते हैं यहां पे कंपेटर में जिस कंपेटर जैसे कोई वैपसाइट को आप एकसेस कर रहा हूं उस वैपसाइट में किसी यूजर नहीं है किसी हैकर ने उसमें अपना हैकर में अपना सॉफ्टर डाल दिया और आप उसको डाउनलोड कर रहा हूं यह जो प्रॉसस होती है यह कहलाती है फार्म और अगर आपका call से data collect किया रहा है phone से पूछा जा रहा है data that means wishing और फिर अगर आपका पूछा जा रहा है direct अगर आपकोई download कर रहा है और downloading में ही आपका data में miscellaneous data है या code है या छोटा program है hack करने के लिए तो वो कहलाएगा forming ठीक है यह सारी चीजें आप याद रखिएगा अब देखें वीच आप फालेंगे सिक्यूर्टी अटेक थ्रोड़ एसमेस इन विच दा यूजर माप सीधे से स्मेस किया जाता यूजर को अभी बता दिया मैंने एसमेसिंग कह लाएगा इसको ठीक इस पर कुशन सबक्राइब को सकते है आजाए आजाए आज एसमेसिंग इस को क्या चाहिए जा रही है फिशिंग का मतलब मैसेज भेजा जा रहा है नेक्स्ट इस फॉर्म ओफ फ्रॉड इन विच दा अटेकर ट्राइस तू लर्न इंफरमिशन सच अस लॉग इन करदेंशल एकाउंट इन फॉमिशन वाई मैस करड़िंग एज एज रिकॉर्टेवल एंटिटी और परसें इन इमेल इमेल के जरी आपके जो आइडेंटिट कर रहे हैं तो वह आपकी फिशिंग केंडर आएगी है ना इसमें आएगी आपकी फिशिंग केंडर ऑप्शन नमर भी हमारा सीव जाए होगा नेक्स्ट देखे दें द्यान से सावन नमबर कलेक्टिंग पर्शन इंफरमिशन एन इफेक्टिव पोशिंग एस अनुदर इंडिविजल एस नोन एस दे क्राइम आफ यह सब किस टाइप की क्राइम होते है आइडेंटिटी थ्रेड और इडेंटिटी थेफ्ट यानि इपी एड्रेस इस बित अपपेज आफ कानेक्टिंग यानि इनका परपेज होता है आफ कैंसलिंग आइडेंटिटी आफ सेंडर एंड इंपर्सनेटिंग एनदर कंपिटर सिस्टम इस कार्ट तो यहां पर जो चीज़ों होते हैं उसको क्या करते हैं बहुत अच्छे से को वो एक है किए उसके जरी यह आपके कोई दूसरा मेल भीजा गया स्म्स भीजा गया तो वो चीज़ों होती है वह सब में दो कि दुरुफवटर आती है हैै इस पूफिंग 거지 के ध्राइंगे सब्रूफिंग नेक्स्ट आता है Howard IIM ethical hacker who use their skill to secure the integrity of computer system or network is card मदब कुछ ऐसे ethical hackers जो अपनी identity को secure करने के लिए security provide करने के लिए दूसरे computers को security provide करने के लिए use करते है अपने hacking की skill को वो किस type के hacker होते हैं वो होते है white hat hacker hacker भी तीन टाइप के होते है white hat hacker black hat hacker और red hat hacker तो white hat hacker होते हैं यह जैसे अच्छे होते हैं ऐसे इनका यूज़ किया जाता है police system में यह फिर ऐसे बड़ी बड़ी security provider में जहां पर बहुत सारे hackers का thread रहता है खत्रह रहता है और यही hacking का सबसे main काम करते हैं यही hacking करते हैं और बाकिया आपसे data बगरा आपसे चुराते हैं और इसके बदले आप से कोई demand करते हैं ठीक है फिर है spam over instant message is card spam over instant messaging messenger is card उसको क्या कहेंगे spam यानि spam के लिए जो messenger use के जाता है उसको क्या कहते हैं spam ठीक है नेक्स्ट an internet service that translate domain name to the IP addresses is card यानि एक internet service जो domain name को IP address में change करते हैं उसे क्या कहेंगे dns domain name system ठीक है it dynamic websites is normally database driven in which enable the owner users to manage the content of their own websites अपनी websites को manage के लिए करने के लिए allow करते हैं तो वह कह कहलते हैं content management system ठीक है next आते हैं जल्दी से देख लेते हैं 10 questions बच्चे हुए है unauthorized access unauthorized access to information by using the terminal that already logged on with an unauthorized ID is card उसके क्या बहुंगे piggy banking पिगी बैकिंग इसमें unauthorized terminal होते हैं जो login करते हैं आपके authorized IDs को ठीक है जैसे authorized ID जैसे कोई निमी online की website से उसमें कोई authorized ID बनाई गई है ऐसे college की ठीक है और उसमें कोई user hack कर लेता है उसको तो यहां पर बोलेंगे उसको piggy banking ठीक है यह सारी चीज़ें आप समझेंगा होंगे अच्छा सी नहीं आता तो comment में कीज़ेगा हम आपको फिर वहां पे group में बता देंगे the unauthorized activities of malicious software is जो software के दरी unauthorized activity की जाती है उसके के बोलते है पे लोड ठीक है unauthorized access to restrict system or resources referred as unauthorized access जो restricted होता है उसके resources को क्या कहते है रिसोर्स को क्या कहते है पेंटर इरिटेशन नेक्स्ट आगे आते हैं इस पार्म ओवर इंटरनेट टेलिफोनी इस नोन एस टेलिफोन के थरू अगर इस पार्म होता है तो इसको क्या कह बोलता है speed क्या बोलते हैं speed यहादखना तो यहां पे एक नंबर कोशन है है modification of data in a domain name system याणि domain name system में क्या कर रहा है modification कर रहा है so the call the particular website or even entire domain as misdirected or fraud-maligned purposes term days उसका main purpose क्या होता है याणि जो frauders होते है उनका main purpose होता dns case poison करना याणि जो भी आपके google में dns catch cache memory बनी है उसके data को access करना क्योंकि cache memory में हमारे बहुत सारे password save होते हैं और password save करने के साथ साथ हमारे पास हमारे कभी-कभी हम उसमें अपने जैसे email address या फिर हम अपने payment card card का payment की जो information होते हैं वो भी save करकर रखते हैं तो उनका चुराना बढ़ता है main purpose होता है next आते हैं फिर आस नंबर of unwanted email message to a single response किसी एक ही बंदी को बार बार बढ़ेर सारे message message या email send करना तो वो किसके थ्रू कहलाएगी mail bombing क्या कहलाएगी mail bombing आपको देख लिए क्या है यहाँ पर malicious modification और destruction of data such as changing information on a website is card देखिए यहाँ पर करें malicious malicious data modification destruction data such as changing information on a website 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 पर आपके data को change करना है आपको data चुराया और data के according फिर आपका ही data change कर दिया तो बहुत सिब किसके अंदर आएगा vandalism ठीक है याद रखना है next आते हैं जल्दी से 10 questions बच्चे हुए 10 questions उसका पहला question है which one of the following is a key function of firewall firewall का key function क्या होता है monitoring ने जितनी भी चीज़ा आ रहे हैं उनको monitor करके रखना इसका key function होता है ठीक है फिर which of the following inputs a computer memory what unlike a virus it doesn't respirate itself मतलब following inputs a computer memory computer की memory में input कर जाता है but unlike a virus virus नहीं होता है virus की तरह नहीं होता है it does not respirate itself यह अपने आप में बहुत ज्यादा होता नहीं है बढ़ता नहीं जाता है इसको जब दूसरा भी भेजता है तभी यह होता है ठीक है इसको बोलते है logical इसकी प्रसमाद लीजिए जैसे किसी ने आपको email भेज़ो ठीक है यह कोई बारस नहीं है जब तक आप इसे खो अगर आपका computer अपने हाप बूडी बूटिंग कर रहा है that means आपके computer में बारस आ चुका है ठीक है rebooting करने का मतलब है आपके computer में बारस आ चुका है घुच चुका है चैसे बारस उसको रिमूब के लिए पहले फिर दार डैस ओफ थ्रैट यानि किस चीज का खत्रा दैस ओफ कि लिए सब और पर nay कि देखें नेक्स्ट है फाइफ नमबर डिजितल सिगनेचर इस तो डिजिटल सिगनेचर क्या होता है या आद किशन इनक्रिफशन इनफरमिशन होती है इंक्रिप्टिंग इनफरमिशन जिससे कोई डीटा हमारा चुरा ना पहा है ठीक है सिक्स नमब क्या क्या लाती है किस के अंट लाती है फॉर्मिंग के अंदर लाती है किसी भी टाइप का हो आपको समझ लेना टेक्स किया रहा है तो नाइन नंबर कोश्चन है देखिए यहां पर बोला है अमेल्वेर प्रोग्राम यूज वाया ब्लैक हैट है कि दोरा यह मैल्वेर प्रोग्राम यूज के रहता है रिमोटली बहुत दूर बैट ठेटिक्या इस पैम करने के लिए तो जो अक्नॉलिजमेंट होती है उसको क्या बोलते हैं जॉंबी बहुत अच्छा बढ़ रही है ज इस पूफिंग तो इस सारे कोशन आपके कंप्लीट हो गया होंगे आई होप यह सारे कोशन साप अच्छा से पढ़ लेंगे समझ लेंगे और अगर थोड़ा थोड़ा पढ़े इसका मतलब यह नहीं कि यह बड़ा वीडियो है तो आप छोड़ देंगे नहीं थोड़ा आपको अच्छे लगाओ का वीडियो और लाइक करिएगा हमारे चैनल को भी और सब्सक्राइब कर लिए ठीक है मिलता है नेक्स ऐसे वीडियो में और इसका नेक्स वीडियो आपका आज सामको आएगा इसलिए कुछ एम भी बजा कर रिखेगा सामको थैंक्यू गाइस मिल ते नेक्स वीडियो में